Hello Dosto, एक बार फिर से स्वागत है आपका इस नए Videos Lecture में। तो आज की इस Videos Lecture में हम लोग बात करने वाले हैं microwaves के बारे में, ठीक है। Microwaves क्या होता है, इसका एडवांटेज क्या होता है, इसका डिसएडवांटेज क्या है, इसका एप्लीकेशन कहाँ पे है, और जो microwave डिवाइसेस होती हैं वो कितने टाइप्स की होती हैं, इन सारे टॉपिक को हम लोग बारी बारी से कवर करेंगे। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आपको बहुत सारा नॉलेज मिलने वाला है इस Videos Lecture में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले हम लोग जानते हैं बेसिक, ठीक है। Microwaves का बेसिक नॉलेज सबसे पहले हम लोग देखते हैं। तो फर्स्ट पॉइंट है, it is the waves that radiate electromagnetic energy with shorter wavelength. तो जो microwaves है वो क्या है, एक प्रकार का वेव है, एक प्रकार का तरंग है जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी को रेडिएट करता है, ठीक है। जो शॉर्ट वेवलेंथ का इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को क्या करता है, रेडिएट करता है, जनरेट करता है, ठीक है। तो microwaves हो गया। उसके बाद हम लोग देखते हैं next point, not reflected by ionosphere. Ionosphere मतलब क्या होता है, आयन मंडल, ठीक है। तो आयनोस्फीयर से रिफ्लेक्ट नहीं होता है। जो microwaves होते हैं वो क्या होते हैं आपके, आयनोस्फीयर होता है, जो आयन मंडल होता है उससे रिफ्लेक्ट नहीं होते हैं। Next point, microwaves travel in a straight line and are reflected by conducting surface. तो जो microwaves होता है वो क्या होता है, सीधी रेखा में चलता है, ठीक है। जो microwaves होते हैं वो कैसे ट्रेवल करते हैं, सीधी रेखा में ट्रेवल करते हैं, और किससे रिफ्लेक्ट होते हैं, कंडक्टिंग सरफेस से रिफ्लेक्ट होते हैं, ठीक है। उसके रास्ते में अगर कोई कंडक्टिंग सरफेस आ गया तभी वो रिफ्लेक्ट होगा, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं microwaves are easily attenuated within shorter distance. Short distance के लिए हम लोग इजीली जो microwaves होते हैं उसको एटेन्यूएट कर सकते हैं, रिड्यूस कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट पॉइंट है microwave currents can flow through a thin layer of a cable. तो जो microwave करंट होता है उसको एक पतले केबल के एक पतले लेयर से फ्लो किया जा सकता है, ठीक है। तो जो microwave करंट होता है उसको कैसे फ्लो किया जा सकता है, एक केबल के पतले लेयर से भी फ्लो किया जा सकता है जो microwave करंट होता है उसको। इसके बाद हम लोग देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट, एडवांटेज, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक क्या है, एडवांटेज। Microwaves जो है उसका एडवांटेज क्या है इसके बारे में हम लोग समझते हैं। तो first point, supports higher bandwidth. तो जो microwaves होता है वो हाई फ्रीक्वेंसी के वेव्स होते हैं, इसलिए हायर जो बैंडविड्थ होता है सपोर्ट करता है। Hence more information is transmitted. जब बैंडविड्थ लार्ज होगा, जब ज़्यादा होगा बैंडविड्थ, तो ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग इन्फॉर्मेशन को क्या कर पाएंगे, ट्रांसमिट कर पाएंगे। ये तो ये सारे क्या हो गए आपके एडवांटेज।
Next point, for this reason microwaves are use for point to point communication. ठीक है, जो microwave है वो क्या होता है आपका हायर बैंडविड्थ होता है, जिसके कारण से हम लोग इसको पॉइंट टू पॉइंट कम्युनिकेशन में यूज़ करते हैं। ठीक है, अगला, more antenna gain is possible. तो जो microwaves होता है उसके कारण से क्या होता है कि जो हम लोग एंटीना का यूज़ करते हैं उसमें हम लोग मैक्सिमम गेन को गेन करा सकते हैं। ठीक है, मैक्सिमम गेन पॉसिबल होता है microwaves के कारण से जो एंटीना हम लोग यूज़ करते हैं उसमें। ठीक है, next point, higher data rates are transmitted as bandwidth is more. जो हम हम लोग जान चुके हैं कि जो बैंडविड्थ है microwaves में क्या है, ज़्यादा है, लार्जर है, जिसके कारण से ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग डेटा को ट्रांसमिट कर पाते हैं, इंफॉर्मेशन को ट्रांसमिट कर कर पाते हैं। तो यही क्या है आपका डेटा रेट। डेटा रेट क्या होता है आपका हाई होता है। इंफॉर्मेशन जो हम लोग ट्रांसमिट कर रहे हैं, ज़्यादा इन्फॉर्मेशन हम लोग ट्रांसमिट कर पाएंगे क्योंकि इसका बैंडविड्थ ज़्यादा होता है, इस कारण से इसका जो डेटा रेट होता है वो भी क्या होता है आपका हायर होता है। नेक्स्ट एडवांटेज है antenna size get reduce as the frequency are higher. तो microwaves क्या होते हैं, हाई फ्रिक्वेंसी के वेव्स होते हैं, जिसके कारण से जो एंटीना का साइज होता है या फिर जो हाइट होता है वो भी रिड्यूस हो जाता है। ठीक है, तो जो फ्रिक्वेंसी हम लोग यूज़ करते हैं, जो microwaves की फ्रिक्वेंसी होती है वो क्या होती है आपके हायर फ्रिक्वेंसी वाले microwaves होते हैं, जिसके कारण से जो एंटीना का साइज है वो क्या हो जाता है, रिड्यूस हो जा हो जाता है, कम हो जाता है। ठीक है, तो ये सारे क्या हैं आपके microwaves के एडवांटेज हैं। नेक्स्ट एडवांटेज हम लोग देखते हैं, low power consumption as the signal और द हायर फ्रिक्वेंसी. जो भी सिग्नल हम लोग ट्रांसमिट करेंगे हायर फ्रिक्वेंसी पर, ठीक है, हायर फ्रिक्वेंसी के जो भी सिग्नल हम लोग ट्रांसमिट करेंगे वो क्या होगा आपका लो पावर कंजप्शन कंज्यूम करेगा। ठीक है, पावर को बहुत ही कम कंज्यूम करेगा। अगला एडवांटेज क्या है, effect of fading gets reduced by using line of sight propagation. तो मैंने पहले ही बताया है कि जो microwaves होते हैं वो सीधी रेखा में ट्रेवल करते हैं। ठीक है, सीधी रेखा में ट्रेवल करते हैं, जिसके कारण से जो इफेक्ट ऑफ फीडिंग, जो फैडिंग का इफेक्ट है वो क्या हो जाता है आपका रिड्यूस हो जाता है, कम हो जाता है। नेक्स्ट एडवांटेज क्या है, provides effective reflection area in the radar system. तो microwaves का यूज हम लोग रेडार सिस्टम में कर, रेडार सिस्टम में भी करते हैं। तो वहाँ पे जो हम लोग रेडार सिस्टम में जो रिफ्लेक्टिव एरिया होता है वो क्या हो जाता है आपका, जो रिफ्लेक्टिव, जो इफेक्टिव रिफ्लेक्टिव एरिया होता है वो पॉसिबल होता है किसके कारण से, microwaves के कारण से रेडार सिस्टम में। ठीक है, जो प्रोवाइड करता है कौन करता है, microwaves.
नेक्स्ट एडवांटेज है satellite and terrestrial communication with high capacities are possible. तो अगर हम लोग बात करें सैटेलाइट कम्युनिकेशन में तो हाई कैपेबिलिटी या फिर कैपेसिटीज पॉसिबल होता है किसके कारण से, microwaves के कारण से। तो ये सारे कुछ हो गए आपके एडवांटेज। नेक्स्ट एडवांटेज क्या है microwaves के, low cost miniature microwave components can be develop. तो जो microwave कंपोनेंट्स होते हैं वो क्या किस उसको लो कॉस्ट में भी डेवलप किया गया है, ठीक है। तो लो जो microwave कंपोनेंट्स होते हैं उनको डेवलप किया गया लो कॉस्ट के लिए, ठीक है, लो कॉस्ट से उसको डेवलप किया गया है जो microwaves कंपोनेंट होते हैं। इसके बाद हम लोग देखते हैं डिसएडवांटेज। Microwaves की क्या डिसएडवांटेज, हम लोग जानते हैं कि कोई किसी कोई भी चीज़ है तो उसका एडवांटेज होता है तो उसका कुछ ना कुछ डिसएडवांटेज भी होता है। तो अब हम लोग समझते हैं जो microwaves है उसका क्या डिसएडवांटेज है। कॉस्ट ऑफ इक्विपमेंट और इंस्टॉलेशन कॉस्ट हाई होता है। जो भी हम लोग इक्विपमेंट यूज़ करते हैं microwaves में, ठीक है, उसको इंस्टॉल करने का जो कॉस्ट होता है वो क्या होता है आपका, हायर होता है, ज़्यादा लगता है, ठीक है। कोई भी इक्विपमेंट है उसको इंस्टॉल जब करते हैं हम लोग microwaves में तो उसका जो कॉस्ट होता है वो हायर हो जाता है। नेक्स्ट डिसएडवांटेज क्या है, they are heavy and occupy more space. जो microwaves होता है वो ज़्यादा से ज़्यादा स्पेस को क्या करता है, ऑक्यूपाई ऑक्यूपाई करता है। जो microwaves है वो चाहता है कि हम लोग हमको ज़्यादा से ज़्यादा स्पेस प्राप्त हो, ज़्यादा से ज़्यादा स्पेस हमको मिले रेडिएट करने के लिए, ठीक है, या फिर ट्रेवल करने के लिए। अगला डिसएडवांटेज क्या है, ईएम इंटरफेरेंस में अकर। अगर हम लोग बात कर रहे हैं microwaves में तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरफेरेंस जनरेट हो जाता है। जब हम लोग ट्रेवल करते हैं, जो अपन जो हम लोग का इंफॉर्मेशन है या फिर जो डेटा है उसको microwaves के थ्रू ट्रांसमिट करते हैं तो इसमें क्या होता है आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरफेरेंस भी आ जाता है, ठीक है, ईएम जिसको ईएम इंटरफेरेंस भी बोलते हैं। नेक्स्ट डिसएडवांटेज क्या है, variations in dielectric properties with temperature may occur, ठीक है। टेम्परेचर को हम लोग वैरी करते हैं तो इसका जो डाइलेक्ट्रिक प्रॉपर्टीज है वो भी वैरी हो जाता है। जो microwaves हैं उसमें क्या है कि जैसे हम लोग टेम्परेचर को वैरी करेंगे उसके साथ साथ जो डाइलेक्ट्रिक प्रॉपर्टीज है वो भी चेंज हो जाएगा, वो भी वैरी कर जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट डिसएडवांटेज क्या है, inherent inefficiency of electric power. तो microwaves में जो इलेक्ट्रिक पावर होगा वो क्या होगा, इनएफिशिएंट होगा। तो ये सारे क्या हैं आपके microwaves के डिसएडवांटेज है। इसके अलावा भी कई सारे डिसएडवांटेज होते हैं तो उनको डीपली बहुत जाने की ज़रूरत नहीं है, इतना आपके लिए बहुत काफ़ी है, ठीक है। इसके बाद हम लोग देखते हैं एप्लीकेशन ऑफ microwaves.
एप्लीकेशन कहाँ कहाँ पे है, कहाँ कहाँ पे इसका यूज है, जो microwaves है उसका यूज़ कहाँ कहाँ पे होता है, कहाँ पर कहाँ पे इसका एप्लीकेशन है। तो बहुत सारे जगह पे आजकल तो बहुत सारे जगह पे microwaves का यूज हो रहा है। जैसे ब्लूटूथ, हम लोग ब्लूटूथ यूज़ करते हैं, ब्लूटूथ स्पीकर यूज़ करते हैं, ब्लूटूथ एयरफोन यूज़ करते हैं, ठीक है। और भी कई सारे जगह हम लोग ब्लूटूथ का यूज़ करते हैं, उसमें कौन क्या यूज होता है, microwaves यूज होता है, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं वाई मैक्स टेक्नोलॉजी। तो वाई मैक्स टेक्नोलॉजी हम लोग के सिलेबस में भी है, इसको भी पढ़ना है। तो वाई वेव्स, ठीक है। वाईफाई, वाईफाई मतलब क्या होता है आपका, वायरलेस फैसिलिटी। वायरलेस जो फैसिलिटी है या फिर वाईफाई है, इसमें भी microwaves का हम लोग यूज़ करते हैं और अपने इंफॉर्मेशन को ट्रांसमिट करते हैं, ठीक है। अगला क्या है आपका, डायरेक्ट ब्रॉडकास्ट सैटेलाइट में भी यूज होता है। For long distance telephone calls, अगर हम लोग को ज़्यादा दूर कॉल्स करना है, टेलीफोन कॉल्स करना है, तो यहाँ पे microwaves का यूज होता है। रिमोट पिकअप यूनिट में यूज होता है microwaves का। उसके बाद police speed detector, police speed detector में भी क्या किसका यूज होता है, microwaves का यूज होता है। सैटेलाइट टीवी में यूज होता है microwaves का। एफएम रेडियो में भी यूज होता है microwaves का। रिमोट सेंसिंग में यूज होता है microwaves का। जीपीएस में भी यूज होता है microwaves का। तो ये सारे आपके किसके एप्लीकेशन है, microwaves का। इनके इन सब में यूज होता है कौन, microwaves. इसके बाद जो नेक्स्ट एप्लीकेशन है कहाँ पे है, सोनार एप्लीकेशन में। सोनार में भी किसका यूज होता है, microwaves का यूज होता है। वीदर फॉरकास्टिंग में भी यूज होता है किसका, microwaves का, ठीक है। कोई भी इंफॉर्मेशन अगर हम लोग को फॉरकास्ट करना है कि कल का मौसम कैसा होगा, परसों का मौसम कैसा होगा, ठीक है, उसके आने वाले कल का मौसम कैसा होगा, बरसात होगा, धूप होगा, बहुत ज़्यादा धूप होगा, तो उसके लिए भी हम लोग किसका यूज़ करते हैं, microwaves का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट जो एप्लीकेशन है कहाँ कहाँ पे है, air traffic control. Air traffic control में भी यूज होता है microwaves का। इसके अलावा स्पीड लिमिट इन्फोर्समेंट में भी यूज होता है। मिलिट्री यूजेज में बहुत सारे जगह पे यूज होता है। मिलिट्री यूजेज में भी जो मिलिट्री एप्लीकेशन में है उनका उन, उनमें भी यूज होता है इसका, microwaves का। एटॉमिक रिजोनेंस में यूज होता है। फिर न्यूक्लियर रिजोनेंस में यूज होता है microwaves का। microwave ओवन में भी यूज होता है। microwave ओवन क्या होता है कि जो भी हम लोग का फूड है उसको हीट करने के लिए या फिर उसको पकाने के लिए हम लोग यूज करते हैं microwaves, ठीक है। एक घर में यूज होने वाला डिवाइस है microwave ओवन, ठीक है, जिसको हम हमने पहले ही कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स में पढ़ चुका है कि microwave ओवन क्या होता है, ठीक है। तो जो microwave ओवन होता है वो भी किस पे काम करता है, microwaves पे ही काम करता है।
फूड प्रोसेसिंग एप्लीकेशन में भी यूज होता है microwaves का। प्री हीटिंग, प्री कुकिंग में भी यूज होता है microwaves का। मॉनिटरिंग बीट, हार्ट जो बीट है उसको मॉनिटरिंग करने के लिए भी microwaves का यूज़ किया जाता है। लंग वाटर डिटेक्टर में भी microwaves का यूज़ किया जाता है। तो ये सारे हैं आपके microwaves का एग्जाम जो एप्लीकेशन है। तो देख सकते हैं आपके बहुत सारे जगह, आजकल तो बहुत सारे जगह microwaves का यूज हो रहा है, ठीक है। तो इन सब के अलावा भी अगर आपके पास कोई एप्लीकेशन है, कोई यूजेज है microwaves का, तो कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताइएगा कि सर यहाँ पे इसका यूज है, ठीक है। इसके बाद हम लोग देखते हैं microwave डिवाइसेस। तो microwave जो डिवाइसेस होती हैं वो microwaves पर ही ऑपरेट होती हैं, ठीक है। ऐसी डिवाइसेस जो microwaves पे ऑपरेट करती हैं उसको क्या बोलते हैं हम लोग, microwave डिवाइसेस बोलते हैं। तो इसको क्लासीफाई करें अगर हम लोग तो इसको microwave active devices, microwave passive devices और microwave मेजरमेंट डिवाइसेस, तीन पार्ट में इसको क्लासीफाई किया जा सकता है जो microwave डिवाइसेस होते हैं उनको, ठीक है। तो जो microwave जो एक्टिव डिवाइसेस होते हैं वो क्या करते हैं काम, जो microwaves है उसको जनरेट कर सकते हैं, उसको एम्पलीफाई कर सकते हैं, उसको डिटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। इन तीनों, इन जो एक्टिव कंपोनेंट होते हैं या फिर जो एक्टिव डिवाइसेस होते हैं, microwave एक्टिव डिवाइसेस होते हैं, वो microwave सिग्नल को जनरेट कर सकते हैं और microwave सिग्नल को एम्पलीफाई कर सकते हैं, मतलब उसके स्ट्रेंथ को बढ़ा सकते हैं और उसको डिटेक्ट कर सकते हैं। अगर हम लोग को microwave सिग्नल आ रहा है, उसको डिटेक्ट करना है तो हम लोग किसका यूज़ करेंगे, microwave एक्टिव डिवाइसेस का यूज़ करेंगे। तो microwave जो एक्टिव डिवाइसेस होते हैं वो टी डब्ल्यू टी हो गया, बी डब्ल्यू ओ हो गया, ट्रैपर डायोड हो गया, मैगेट्रॉन हो गया, इन सब के अलावा भी कई सारे जो microwave एक्टिव डिवाइसेस होते हैं, ठीक है। इसके बाद हम लोग देखते हैं जो microwave पैसिव डिवाइसेस हैं, तो जो पैसिव डिवाइसेस हैं वो एम्पलीफाई नहीं कर पाएंगे, ठीक है। इसमें क्या था कि जो एक्टिव डिवाइसेस थे, microwave एक्टिव डिवाइसेस, वो सिग्नल को जनरेट भी कर दे रहे थे, डिटेक्ट भी कर रहे कर रहे थे और एम्पलीफाई भी कर रहे थे। लेकिन जो यहीं पे microwave पैसिव डिवाइस है वो सिग्नल को एम्पलीफाई नहीं कर पाएंगे। जैसे आपका हो गया, आपका एटेन्यूएटर्स हो गया, फिल्टर्स हो गया, आइसोलेटर्स हो गया, ये सारे आपके क्या हैं, आपके पैसिव डिवाइसेस हैं, ठीक है। Microwave पैसिव डिवाइसेस हैं। पैसिव डिवाइसेस में आपको एम्पलीफाई नहीं कर पाएगा सिग्नल, ठीक है। तीसरा क्या है आपका microwave मेजरमेंट डिवाइसेस। तो microwave को मेजर करने के लिए कुछ डिवाइसेस होती हैं, तो उसको क्या बोलते हैं हम लोग, microwave मेजरमेंट डिवाइसेस। जैसे लो, मीडियम, हाई हाई पावर मेजरमेंट के लिए यूज होता है कई सारे डिवाइसेस। तो ऐसे डिवाइसेस microwave मेजरमेंट डिवाइसेस बोला जाता है, ठीक है। तो जो microwave डिवाइसेस होते हैं उनको थ्री पार्ट में हम लोग डिवाइड कर लेते हैं। उसके बाद एक एक बारी बारी से हम लोग पढ़ते हैं कि जो microwave एक्टिव डिवाइसेस हैं वो क्या होते हैं, आ, किस लिए इसका यूज होता है, जो microwave पैसिव डिवाइसेस होते हैं किस किस लिए इसका यूज होता है, और जो microwave मेजरमेंट डिवाइसेस हैं उसके उसका यूज किस लिए होता है, ठीक है। तो इसमें जो भी microwave एक्टिव डिवाइसेस हैं जैसे टी डब्ल्यू टी हुआ, ट्रैपेड डायोड हुआ, मैग्नेट्रॉन हुआ, ठीक है, इनके अलावा भी कई सारे डिवाइसेस हैं, तो उनको हम लोग को डीपली पढ़ना है, ठीक है, उनका ऑपरेशन पढ़ना है, उनका कंस्ट्रक्शन पढ़ना है, एप्लीकेशन कहाँ कहाँ पे है, तो बारी बारी से हम लोग पढ़ आने वाले लेक्चर्स में उसको भी कवर करेंगे, तो टेंशन लेने की बात नहीं है, ठीक है। तो I hope video lecture आपको अच्छे से समझ में आया होगा, तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें, मस्त रहें और पढ़ते रहें। जय हिंद।